अभी में पहुंच विए हूँ पंद्र नगर उनिवर्सिटी में किसान मिला का अयोजन हो रहाए और यह 9 मार्च 2014 से 12 तक के लिए जीहां दोस्तों कल से किसान मिला का यहां पे शुभारम हो जाएगा और चलेगा 18 मैं यहां पर इसलिए पहुंच गया नोतारिक है यो पर इस मेले का आगाज नोधारिक से होने वाला है मैं जिस हिस्से में जिस पार्ट आप मेला हूं यहां पर नर्सरी से रिलेटेट यानि की नर्सरी के और तरह-तरह के प्लांट आपको मिलेगा दूर-दूर से लोग यहां पर आये हुए हैं एक नरसरी जिसे मैंने बात की अभी कुछ दिर पहले तो वह कलकता से आयोए ते कलकता नर्सरी बता रहे थे ऐसे ही आसमास के साड़े नर्सरी तो आए ही हैं दूर दराज के नर्सरी भी आये हैं यह इंडिया लेगल का किशान मेला है और आप इंडिया लेगल का होता तो बर और तब से इस उन्वर्सिटी की शाक बनी हुई है और दिनों दिन बढ़ती जा रही है यहां पर जिदर में कैमरा घुमाता हूं चारों तरफ आपको टेंड लगा हुआ दिखेगा और दिखेगा यहां पर नर्सरी से उतरते हुए शामानगी जो इस वाप की तस्दीक करती ह है कि कल से की नौमार्च फिरिफ्मेले का आज़ हो जाएगा तो आप आपको मैं इसलिए यहां पर ठानिके लिए आल इस ने पिक आप डिक एंटिशार कर रहे हैं कि कब से बत वैँल सेभी नोमार्च से स्टार्ट हो रहा है और बाठर कि चलेगा आप अपने पशंद के हर एक शामान यहां से खिरिद सकते हैं चुकि यह उनिवर्सिटी है तो एक्रिकल्टर से रिलेटेट सावन यहां पर ज्यादा फोकुस करके लगाया जाता है स्टॉल में और बिकता भी खूब है तरह तरह के प्रोग्राम का यहां पर आयोजन हो रहा है जैसे की ट्रेनिंग प् उत्रा हुआ है और कई शारेगारिया आईशा है जो भी उतारने के लिए लगी पर है मैं दिखाता हूं क्या-क्या अभी तक उतर गया है आपको घर बैटे आइडिया लग जाए कि क्या-क्या यहां पर आपको मिलने वाला है इससे पहले कि मैं इस ब्लॉग की आगाज करू आप शबी को नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है बबलू और आप इस वक्त देख रहें आपका अपना पसंदीदा यूटूब चैनल जिसका नाम है बबलू की बगया चलिए अब इस नर्सरी में क्या-क्या अनलोड हो गया है गाड़ी से क्या-क्या उतार के रखा गया वह दि उस्य। covered के बहुत चारी variety यहां पर मिलेगी लगबक क्याती जिसकी आपको इंतिजार होती है वो सब इरेटी आपर मिलेगा छोटी योटे प्लांट है लेकिन बहुत ज्यादा है यहां पर देखने को मिलेगा यह देखिए जैसे कि यह फूट प्लांट में अम्रूद का प्लांट है इसका एक फिर यहां भी रखा गया है तो सबी साइज के और इन्होंने ग्रो बैग में ज्यादा तर प्लांट को इसलिए लगा है क्योंकि ग्रो बैग में लेगे हुए फ् अपने पास पर होगा है उसका रियूज हो जाए यह भी एकिन का मक्षद होता है इसी वजह से लिए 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 लेना चाहते हैं तो आप अपने शामने वही सक्स मौझूद है जो इस नर्सरी को रिप्रेजेंट करेंगे आए जानते हैं उनका नाम और इस नर्सरी में क्य आपको यहां से लेके जाना ही चाहिए यह मेला रोज लगता मेला कभी भी लगने वाला नहीं होता है और साल में कबल दो बार लगता है यह इसके बाद हो शकता है यह अक्टूबर नवंबर यह दूर्गा पुजा के टाम में यह वेला लगे यहां पे तो आपका बहुत- बंडल जी जिनका नर्सरी के नाम सब्ण में नर्सरी है और यह पोलकाता से आये हुए है आंदा यहाँ पे आपने प्रूट प्लांट के अलवा प्लावर प्लांट भी लगाएं गें ने मेरा अव्ली फूट प्लांट से जो में ली थाइलेंड भी अपनाम बंगलादेश मेंगो होता है जैसे आपने बोला जाते हैं आपने थाइलेंड का नाम डॉक माई जापान की मियाजा की जो कई लाख रूपीस में उसका निलाम बाजर में हुए तो मियाजा की मैंगो बैनाना मैंगो फ्लोरीड का वरैटी आपने कभी जो फॉरिन का वरैटे 20-2500 मैंगो क और बीच में कोभीट के लिए बस आपने एक बारी बंथा उस टाइम भी दूसरा जगा में मिला लगाया था एक बारी बंथा तो हम लोग एक भी बार भी बस कोई मेला हम लोग नहीं किया कंटिनू करते रहा तो उसका उस टाइम से हमारा बेर बहुत हीट हुआ यहापर य लगवन लगवाव सभी मौसंबी का अभी अविलेवल है वह अब आप जदी प्लांट का रेट वी वता दे तो हमारे जो दर्सक हैं उनके लिए शहुलियत हो जागी और वह बचाट यहां तक पहुंच पाएंगे मैंगो में जैसे में जा रहा हो मैंगो की भरेटिया मानके चलिए कि अधिये देखिए हमारे पास जो हमरे इंडिया लोकल रेटी है वो दोस्तों से स्टाट है बगार जो फॉरिंग के वराइटी है ओ थोड़ा मेहंगी है मतलब मानके चलिए 700 रूपया से स्टाट होकर तीन हजार रूपया तक की मेंगो हमरे पास है और जो फॉरिं यह हो रहा है वहां पर यह होगार क्यूंकि एक नागर से हमार इस लेके गाए उनके पास ङूल्टिय विल्कुल बिल्कुल और यह बात करूं कि मेंगो में विखता है उसका क्या नाम है और वह प्लांट है कि आप सबसे महेंगा मेंगो अभी इस टॉल में है नाम डॉकमाई सिया माओ यह काम सी देश की वराइटी यह है अपने थाइलांड की वरेटी तो लांट एक वर दिखा देंगा मैं यह है यह सबसी महेंगो है पर्फेल क्ला राएगी वरेगी यह एक महेंगो का इससे भी यह बुरुना इकिंग पांच लू तक आथा है हम अरे पास ब्रुना इकिंग है वह वह बिखेंगा रेट क्या रखें यह पूदे है थीन हजर रुपिया और इसको नॉर्मल साइल मे पर यह भी चल जाएगा उसके अलाब भी दिल्ली पूसा का भी कुछ राइटी रखा है बैंगलोर आइसे राइटी है हमरे पास जो आपने हमरे आपर मतलब चल रहा है नीबु के पॉद्धे भी मिल जाएंगे नीबु के टोटल वरेटी में हमारे पास है जो कागदी 12 मासी जो पुरा बारो महना सदवर इसका कई वर नियूस में भी आयते हमरा इस एरिया में आपने देख रहा है फ्लारिंग चल रहा है इसमें सब्सक्राइब लगा है यह पूरा सदा बाहर होता है पुरा बारो मासी रहता है इसका रेट किया है इसका रेट जद नहीं 200 रूपिय सब्सक्राइब लगें कि दो बिवेलेमे लगेगी तो जरूर है इसमें प्रीक वह जा आपने देख रहा है ऑपने अर्धिया रिक में पहली होता है एक स्काव इसमें पहौते जुछ रहा है लगें है ये प्रपार होाओ उंको ज्यादा मिलें इनका उतना उतना वहां इसमे पंट को प्रत मुझे लेकिन इस में इनधी महीं जलता है रविभा प्रण ही वालग से मुझे दिख रहा है कुछ यह प्लांट साप्लांट रहा प्रूट का या सो वाले हैं यह आपने अपने अवोगाडो यह नहीं बटर फूट बोलता है मखन फल अच्छा एवोगाडो प्लांट यह भरैटी है मरकाज भरैटी जो लेवल टेंपरेचर में सक्सेस है इसका इसमें दो साल से इसका पैदावार चाल हो जाएगी अच्छा दो साल का प्लांट होने के बाद इसमें फल आने लग जाएगा और इसको भी अम गमले में लगा सकते हैं यह जो बहुत अच्छा होता है थोड़ा हलका सा पहाड हिल स्क्रेशन बहुत अच्छा चलेगी तो एक परसीमन का वरैटी आ है पुरा बिल्कुल जो आते हैं एकद सब्सक्राइब तो बहुत बढ़ियाग वरैटी आया है बाकि अमरूत का तो हमरा काफी फेमास फेमास रेड़ डाइवंड भरैटी है जो बाहर में अमरूत की तेस्ट आएगी अंदर नाश्वतिका टेस्ट आएगी ऐसा इसे वरेटी भी है तो तो स्वाद में हाँ हाँ क बिल्कुल बिल्कुल एक बार भी वास यह मेरा सेवेंटीन या सिस्टीन मेला है अच्छा तो यहां का यहां पर देखिए जो मार्च में को होता है यह थोड़ा हलका होता है जो ऑक्टोबर की मेला होता है वो थोड़ा इसे सब्सक्राइब है नेचरली कि हमरे कुछ अपने अपनी नर्सरी के बारे में सारे जानकारी मुझे पता है इसके लिए आपको बहुत-बहुत धन्यबाद उमीर है कि आप आपकी यह वीडियो देखने के बाद कस्टमर और जो नए कस्टमर है वो बनेंगे और आएंगे जैसे कि आप बता रहे हैं कि कुछ आपके कस आपको नर्सरी से आया हुआ शामान यहां पर उतरते हुए दिखाए देगा और यह शुरुवाती दोर है क्योंकि आयोजन मेले का आयोजन कल से होना है तो अभी से लेके साम तक या यूँ कहें कि रात तक यह पूरा आपको सजा हुआ दिख जाएगा अब मैं आ गया महा इस नर्सरी के नाम है महा सरस्वती नर्सरी जो लालपूर दमसिंगर उत्रखंट का है और यहाँ पर शुरुवाती दोर में जैसे कि मैंने आपको बताया था कि शुरुवाती दोर में लगभख सभी नर्सरी हाड़ी प्लांट को अनलोड किये है यानि कि नौन फ्लाव आपको दिखेंगे और यह सारे दिखेंगे दोस्तों नौन फ्लावरिंग प्लांट ही अभी इसमें तरह तरह के 20 आपको यहां से मिल जाएगा फिर इसके साथ में जो एस्टॉल है वह भी युनिवर्सिटी का ही इस्टॉल है दोस्तों कि यह बीज के बाद आपको विश्व देल है फार्म का एस्टॉल मिल जाएगा जो अभी बिल्कुल भी तैयार नहीं है और तैयारी जोड़सोर से चल रहे हैं आपको दिखाऊंगों तो टेक्टर से महल उतर रहा है और एस्टॉल अभी साम तक यह लगाकर त्यार कर देंगे दोस्तों यह सामने जो आप देख रहे हैं यह पहला इसा नर्सरी मुझे दिखा जिन्होंने प्लापरिंग प्लांट को भी अन्लोड करके रखा हुआ है और बहुत ही प्यारे-बारे फूल इसमें लग यह दिखना होगा आपको और यह है दोस्तों प्रेनुकलस का इसकी सा प्रेनुकलस का इसकी अलावे भी कई यहां पर आपको मिल जाएंगे यह जैसे सब रेट वेराइटी को इन्होंने यहां पर रखा हुआ है और यह पार्ट में लबे हुए इसका रेट आफ कैमिला मैंने पता किया था 500 रुपय का एक प्लांट बता रहे हैं और कलर की और ठीक उसके बाद यह ट्रोटोन का प्लांट कलरफूल लिप्स वालग फ्रोटोन और एरी का पाम ऐसे फ्लावरिंग और नोन फ्लावरिंग का यह शामन जस्ट बना के रखे हुए हैं चाड़ों तरफ इनका नरसरी का शामन अभी फैला हुआ है और धूप पेजता है श प्लांट का वह सभी प्लांट यहां पर मिल जाएगा और कल से यह फूल फ्लेस मिलेगा अब इस्क्रीन पे जो आपको देख रहा होगा यह छोड़ोटे प्लांट में धेर सारे फूल खिले हुए हैं और यह है दोस्तों कलांचु का कलांचु का हैबिट वहरेटी है जिसमे प्लांट में हरे कलर का फूल आपको देखने को मिलेगा जरा सा प्लांट है और पॉट भी बिलकुल भूरा शही है तो इस जरा जरा से पॉट में भर भर के फूल आया हुआ है और यह सब आज तो मैं दिखा रहा हूं कल पता नहीं कितना इसमें से बचेगा और कितना बिक बहुत बड़ा मिला है बहुत दूर-दूर से लोग यहां पर आते हैं पुरे प्रदेश से पुरे देश से लोग आते हैं क्योंकि यह नेशनल लेविल का किषान मिला है दोस्तों जड़ी आप भी इनमें से कुछ भी फ्लावरिंग या नोन फ्लावरिंग फ्लूटिंग प्लांट खरीदना चाहते हैं तो मैं तो आपसे यही कहूँगा कि जल्दी से जल्दी आ जाएं ताकि आपको अपने पसंद का प्लांट मिल जाये आपके हाथ से निकल जाएं ना मिले मिले भी तो हल्दी प्लांट को भी शीरपण होने हैं तो बचा अध्या फ्लांट उससे ओम छंके प्लेर्प बर इकाते हैं और पौधे की साइज जदी आप देखें तो देखिए पौधे की साइज जितनी बरिया उससे ज्यादा इसमें भरबर के आये हुए है और हरे फूल इतना प्यारा है कि खाड़ी दने वाले या देखने वाले जो भी आहां पर आते हैं शबी को यह पसंद हो जाता है और इसमे बंच में फूल आता है एक शबी बेंद अलड़ा देखते होंगा एकिन दो चार फूल आता है लेकिन इनमें इन में चुछिर को यह साथ जाओ अब ढ़ता है और गल दस्ता का अधर बन जाता है और इस में सभी तरह तो ओन रूशंग ए पिल गजईता सब्दूर को मिलाइ अभी सुनसान सा यह लग रहा है खडीदार से भरा हुआ दिखेगा और यहां पर जितने भी नर्सरी को मैंने भी जित किया है उसमें जदी किसी नर्सरी के स्टॉल में प्लांट इबलेबल है तो अभी के यह जदी में बात करूं तो यहां पर सबसे ज्यादा फ्लाविंग प्लांट इबलेबल है जो आपको इस्क्रीन पर भी दिख रहा होगा यह सामने जो दोस्तों दिख रहे हैं और यह है अजेलिया?" इसका रैट वधालीगा तो एक 2004 के बीडूबल प्लांट और यह सेटवयंग हों अंधूब में बेटर रिजल मिलता है उसको मैं एक लाइन से कोशिश करता हूं इनके यहां जो फ्लावरिंग प्लांट है उसको मैं दिखा दूँ ताकि आप इसी हिसाब से त्यार होके अपने घर से आए और अपने पसंद का प्लांट ले जा सके हैं कि इसके बाद फिर यहीं जो ग्रो बैग में लगे हुए वह रेनुकिलस सेवेंटी रूपीज का बता रहें और इसमें भी सारे वह भिराटी मिल जाएंगे आपको जो पॉर्ट में लगे हुए प्लांट थोड़े बरे हैं तो उसका रेट भी उससाब से हैं और बड़ा है त सब्सक्राइब लगे हुए हैं आपको स्क्रीन पर दिख रहे होगा यह रेनुकुलस का रेट भेरेटी है और यह पॉर्ट में धाईशों रूपे का एक प्लांट आपको मिल जाएगा यह भी एक प्लांट है और इसको जदी आप सेमी सीट सेमी सेट एरिया में रखें तो सब्सक्राइब कर सकते हैं यह हलकी दूप बाली मौशम है और इस मौशम में कोई भी प्लांट आप आशानी से रिपोर्ट करें तो खराब नहीं होगा बढ़ियां ग्रो करता रहेगा एक यह भी पर एक मेने आभी आपको दिखा दिया तो यहां की खास बात यह है कि इस मौके के लिए यह लगो काफी दिनों से बरे अस्तर पर त्यारी करते हैं और दूर दूर से बहराइटी कलेक्ट क हैं ताकि यहां पर आने वाले कास्टमर को यह निरास ना होने दें और उनको अब उनके पसंद का प्लांट देशक हैं इसके साथी दोस्तों इस व्लोग को मैं यहीं खतम करता हूं उम्मीद है आप लोगों को यहां पर किसान मेला जो आयोजीत हो रहा है यह इन्फॉर्मेशन में जो देना चाह रहाता वो मिल गया होगा और आप लोग घरते यहां पर खड़ीदारी का रूख जरूर करेंगे क्योंकि यहां पर हरेक तरह का प्लांट आपको हरेक साइज और जोबी फ्रुटिंग नवरिंग प्लांट फ्लावरिंग प्लांट व्लावरिंग पलांट सभावेंगत शब्यांदि मिल जाएंगे इसी इंफोर्मेशन के साथ इस ब्लोग को मैं यहीं खतम गरता हूं मिलता हूं आप से फिर किसी नए लोकेशन पर किसी नए टॉपी के साथ तब तक के लिए मुझे दीजे विदा धन्यमाद दोस्तों इस ब्लोग को अभी तक देखते रहने के लिए